नमस्कार, आप सभी लोगों का स्वागत है rice smart hindi के प्लेटफॉर्म पर। सभी लोग अच्छे होंगे, छुट्टियों का दिन चल रहा है, त्योहार है, सभी लोग मनोरंजन के साथ इस कक्षा को देखिएगा, कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। हिंदी के प्रश्नों को लेकर के मैं आया हूं आपके पास। यूपीएसआई का डेट वाइज क्वेश्चन पेपर करा रहा हूं, एथेंटिक क्वेश्चन पेपर करा रहा हूं, जिसमें हिंदी व्याकरण, साहित्य और हिंदी व्याकरण के संबंधित सभी टॉपिक जो परीक्षा में पूछे जाते हैं उनको आधार बना करके, जो परीक्षा में प्रश्न आए हैं उनको ले करके उनके प्रश्न, उनके उत्तर और उन उत्तरों की व्याख्या के साथ आए हैं। तो लीजिए, पहला प्रश्न आज का है कि इसमें से विद्वान का स्त्रीलिंग क्या होगा? विदुषी, विद्वता, विद्वनी या विज्ञ होगा? तो आप सभी लोग जानते हैं, फटाफट करके प्रश्नों का उत्तर बताइएगा, समय कम लीजिएगा, प्रश्नों के उत्तर जल्दी जल्दी दीजिएगा। तो देखिए यहाँ पे क्या है, प्रश्न एक का विकल्प ए है, विदुषी होता है। विद्वान का जो स्त्रीलिंग शब्द होता है विदुषी होता है। आंसर ए आप लोगों का बिल्कुल सही है। आंसर प्रश्न दो देखिए, इनमें से किस कवि को कठिन काव्य का प्रेत कहा जाता है? हिंदी साहित्य में रीति काल जो है श्रृंगारिक काल के रूप में माना जाता है और रीति की परंपरा को निर्वहन करने वाले जो कवि और रचनाकार हुए उनको तीन श्रेणियों में बांटा जाता है, रीति मुक्त, रीतिबद्ध और रीति सिद्ध कवियों के रूप में बांटा जाता है। तो यहाँ पे भक्त कवि और रीति कवि दोनों ही हैं, जो भक्ति भी करते हैं रीति भी करते हैं। तो ऐसे में कठिन काव्य का प्रेत आप जानते हैं केशवदास को आचार्य शुक्ल ने कठिन काव्य का प्रेत माना है ना। इसलिए माना क्योंकि ये जो लिखते थे, जो कहते थे, इनका शास्त्रीय जो विवेचन था बड़ा ही कठिन था, दुरूह था। इसी नाते इन्हें कठिन काव्य का प्रेत कहा जाता है। किसको कहा जाता है भाई? केशवदास को कहा जाता है। केशवदास को कठिन काव्य का प्रयोग। केशवदास की प्रमुख रचनाएं जो है वो रसिक प्रिया है, कवि प्रिया है। याद कर लीजिए, रसिक प्रिया। देखो केशव क्या है, रसिक होते हैं, और जो रसिक होते हैं वो कवि प्रिया होते हैं। नखशिख होता है, छंदमाल होता है, रामचंद्रिका होता है, वीर सिंह देवचरित होता है, रतन बावनी होता है, विज्ञान गीता होता है, जहांगीर जस चंद्रिका। आचार्य शुक्ल ने इनकी रचनाओं की भाषाई और शाब्दिक क्लिष्टता के कारण इन्हें कठिन काव्य का प्रेत कहा है। अक्सर परीक्षाओं में पूछा जाता है कि कठिन काव्य का प्रेत किसे कहा जाता है, तो केशवदास को कहा जाता है। और केशव की जो रचनाएं हैं रसिक प्रिया, कवि प्रिया, नखशिख छंदमाल, रामचंद्रिका, वीर सिंह देव चरित, रतन बावनी, विज्ञान गीता, जहांगीर जस चंद्रिका, आचार्य शुक्ल ने के इनकी रचनाओं को भाषा का आधार। मोम सा तन घुल चुका, अब दीप सा मन जल चुका है, इन पंक्ति में कौन सा अलंकार है? अलंकरोतु इति अलंकारः।
अलंकृत करने की सुंदरता को जिन तत्वों के माध्यम से काव्य की सुंदरता बढ़ जाती है उन्हें अलंकार कहते हैं। इसमें कौन सा अलंकार है? तो देखिए पूर्णोपमा अलंकार है। पूर्णोपमा अलंकार होता है। उपमा अलंकार के जो भेद है, है ना, उनमें आता है आंसर आपका मोम सा सा। देखो उपमा में सा से सरिस सादृश्य, देखो याद कर लो, अगर उपमा कहीं आ रहा है तो आएगा सा से सरिस सरिस सादृश्य, सादृश्य के समान, के समान। ये वाचक शब्द हैं जो आते ही हैं। तो मोम सा तन घुल चुका, अब दीप सा मन जल चुका है, है ना। जो मन है वो दीप जैसे जलता है, मन की जो रोशनी है वो कैसी है? दीप की तरह। लेकिन मोम सा तन, ये तन क्या होता है? धीरे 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 गलता चला जाता है। तो कवि कितनी बढ़िया बात कहता है, अर्थ कितना महत्वपूर्ण है कि शरीर नश्वर है, ये धीरे धीरे नष्ट की तरफ जा रहा है, खत्म होने की तरफ जा रहा है। तो कवि देखिए क्या कह रहे हैं अलंकार में कि पंक्ति में पूर्णोपमा अलंकार है जिस वाक्य में उपमा के चारों अंग देखो, है ना, उपमेय, उपमान, वाचक शब्द और वाह धर्म, है ना, वाचक शब्द भी। तो यहां सा है ना, मोम सा तन, देखो तन की तुलना किससे की जा रही है? तन की तुलना मोम से की जा रही है और दीप की तुलना मन से की जा रही है। तो उपमेय, उपमान और सा क्या है? वाचक शब्द है और सा जल गया है। यहां देखो तन घुल गया और जल गया है। तो चारों जहां पे क्या है, उपमा अलंकार के चारों तत्व जहां उपस्थित होते हैं वहां पूर्णोपमा अलंकार होता है। उपमेय, उपमान, साधा धर्म और वाचक शब्द उपस्थित है, वहां पूर्णोपमा अलंकार होता है। पक्की बात है, समझ आ गया। तो आंसर आपका ए बिल्कुल सही है और आपने पूर्णोपमा अलंकार को सीख लिया होगा। हम्म उपमा का मतलब ही होता है तुलना, सादृश्यता, समानता, जहां पे सा से सरिस सादृश्य के समान इत्यादि। हाय फूल सी कोमल बच्ची, हाय फूल सी कोमल बच्ची, है ना। तो मोम सा तन घुल चुका, अब दीप सा मन जल चुका, अब अब जल चुका है दीप सा जो मन है। चलिए अगला प्रश्न देखिए, लेखक की मृत्यु की घोषणा इसमें से किस विद्वान ने की? देखो जब हम हिंदी साहित्य में आलोचना की बात करते हैं तो न्यू क्रिटिसिज्म एक बहुत इंपॉर्टेंट विमर्श के रूप में आता है। नई आलोचना का जो आधार है उसमें क्या है, लेखक की मृत्यु हो गई है। कोई किताब जो रच दिया उसमें हम लेखक को दृष्टिकोण बना के क्यों बात करें।
हमें तो उस रचना और उस रचना के चरित्र की बात करनी चाहिए। ऐसे आलोचकों ने क्या किया, लेखक के मृत्यु की घोषणा कर दी, क्योंकि जो लिखने वाला है वो अंततः तो मृत्यु को प्राप्त कर जाएगा। रामचरितमानस तुलसीदास ने लिखा, तुलसीदास लिख करके है ना उनके जीवन का अंत हो गया, लेकिन यह रचना कालजयी कृति है। इस कालजयी कृति में लेखक का तो अंत हो गया है, लेकिन लेखक के जो विचार है, जो पात्र है, चरित्र है, कथानक है, कथा वस्तु है, वो सब अभी भी वर्तमान में पहले से ज्यादा लोकप्रिय है। अगर हम इसके कारणों की तलाश करें तो रोला बार्थ ने कहा कि लेखक के मृत्यु की घोषणा कर दी उन्होंने। लेखक की क्या है, मृत्यु की घोषणा। तो लेखक तो सच्चाई है कि जो शरीर है वो तो नश्वर है, उसे नष्ट होना है, लेकिन किसी काव्य कृति को देखने का एक तजरिया है, जिसे नजरिया है, जिसे रोला बार्थ ने प्रस्तुत किया। तो देखिए लेखक की मृत्यु की घोषणा रोला, रोला बार्थ ने की। ये फ्रांस के प्रमुख साहित्यकार थे। देखिए फ्रांस क्या है, साहित्यकारों की जननी माना जाता है, कला और संस्कृति के जननी के रूप में फ्रांस को माना जाता होता है। आलोचक दार्शनिक थे ये जो थे रोला बार्थ, ये आलोचक भी थे, दार्शनिक भी थे। इनकी प्रमुख रचना है the death of the Arthur, है ना, पहली रचना जो द डेथ ऑफ आर्थर, लेखक के मृत्यु, एक प्रसिद्ध निबंध है। अन्य राइटिंग डिग्री जीरो, है ना, है ना, elements of semiology, the last happy writers एवं माइथोलॉजीज जो है, ये इनकी सारी रचनाएं हैं। तो रोला बार्थ के बारे में जरूर पढ़िए कि उन्होंने ऐसा क्यों कहा। आंसर ए बिल्कुल सही। इनमें से किस शब्द की वर्तनी शुद्ध है? तिरस्कार, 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 तिरस्कार। तो देखिए यहाँ पे आंसर ए बिल्कुल सही है, तिरस्कार शब्द की वर्तनी शुद्ध है। अगला देखिए प्रश्न क्या है, किस समास का समस्त पद वाक्य में क्रिया विशेषण, ये रोशन लिख गया, क्रिया विशेषण का काम करता है। अव्ययी भाव, बहुव्रीहि, द्वंद्व समास। तो समास का मतलब होता है संक्षेप, दो शब्दों को जोड़ने से जब नए शब्द की निर्मित होती है तो उसे समास कहते हैं। समास संधि से अलग होता है, लेकिन यहां पे कह रहा है जिस समस्त पद का पद वाक्य में क्रिया विशेषण, देखो क्या है कि देखो देश है और देश में हमने क्या लगा दिया, प्र लगा दिया, तो क्या बन गया, प्रदेश लगा दिया। हमने कहा कि जीवन कहा शब्द है जीवन, और जीवन में हमने क्या जोड़ दिया, आजीवन जोड़ दिया, आ प्लस कर दिया तो आजीवन हो गया। तो अव्ययी भाव समास, जिस समास का पहला पद है ना, समस्त पद में क्रिया विशेषण होता है, देखो काम करता है, तो जिस समास का पहला पद प्रधान होता है, साथ में मूल शब्द जुड़ा रहता है, है ना, उसे क्या कहते हैं? अव्ययी भाव समास कहते हैं। दरअसल अव्ययी भाव समास में प्र बे नि उपसर्ग वाले शब्दों से निर्मित जो शब्द होते हैं उन्हें अव्ययी भाव समास कहते हैं। दिनों दिन, रातों रात, पेट भर या भरपेट, है ना, पेट भर भोजन, है ना, तो ऐसे शब्द अव्ययी भाव समास के अंतर्गत आते हैं। अव्ययी भाव समास का समस्त पदों में क्रिया विशेषण का काम करता है। जिस समास में समस्त पद प्रथम पद अव्यय और उपसर्ग हो तथा दूसरा पद संज्ञा हो उसे अव्ययी भाव समास कहते हैं। यथा शक्ति, शक्ति के अनुसार, तो यथा शक्ति के अनुसार यहाँ पे क्या है? क्रिया विशेषण काम कर रहा है। स्थायी भावों को उद्बोधन करने के कारणों को क्या कहते हैं? देखो रस का मतलब होता है आनंद। रस के चार तत्व होते हैं, स्थायी भाव, विभाव, अनुभाव और संचारी भाव। कह रहा स्थायी भावों को उद्बोधन, उद्बोधन के कारणों को क्या कहते हैं जिससे स्थायी भाव उत्पन्न हो जाते हैं। देखो आपके मन में है सारे रस जो है विद्यमान है, लेकिन कोई कारण होता है तो उसे क्या कहते हैं? विभाव का मतलब होता है कारण, है ना। भरत मुनि दूसरी सदी में उनके नाट्य शास्त्र जो ग्रंथ था उसके छठवें और सातवें अध्याय में उन्होंने कहा कि विभावानुभाव व्यभिचारी संयोगात रस निष्पत्ति, विभाव अनुभाव और संचारी भाव के संयोग से रस की निष्पत्ति होती है और रह रस जो है कारण से उत्पन्न होता है, क्योंकि बिना कारण के तो <coughs> अर्थात अस्थायी भाव को जागृत और उद्दीप्त करने के कारणों को हम क्या कहते हैं? विभाव कहते हैं। विभाव दो प्रकार के होते हैं, आलंबन विभाव और उद्दीपन विभाव होते हैं। आंसर बी आप लोगों का सही। बहाव शब्द में कौन सा प्रत्यय प्रयुक्त हुआ है? बहाव, बहाव शब्द में देखो आव प्रत्यय दिखाई दे रहा है, आव प्रत्यय, आंसर डी। बहाव, बह होता है, बह में आव जोड़ दो तो क्या बन जाता है? बहाव बन जाता है, बह जाना, है ना। आंसर डी आपका बिल्कुल सही। बहाव शब्द में आव प्रत्यय का प्रयोग हुआ है। वह शब्दांश जो किसी शब्द के अंत में जोड़कर नए शब्दों का निर्माण करता है उसे प्रत्यय कहते हैं। जैसे सामाजिक, समाज जमा एक बराबर सामाजिक होता है। प्रत्यय दो प्रकार के होते हैं, कृत प्रत्यय होते हैं जिसमें क्रिया से बनते हैं और तद्धित प्रत्यय होते हैं। पक्की बात है भाई। नेक्स्ट देखिए इनमें कौन सा शब्द व्यंजन ऊष्म व्यंजन है? ऊष्म है और व्यंजन भी हो तो ज प प है ना व, तो यहां पे देखिए क्या है कि भाई आपका प की जगह यहां एक फ बना दीजिए, है ना, तो ज प फ व, तो य र ल व ऊष्म व्यंजन होते हैं, य र ल व ऊष्म व्यंजन होते हैं। आंसर आपका यहाँ पे ये वाला नहीं, आंसर आपका क्या है? ब।
है ना, ऊष्म व्यंजन होते हैं। य र ल व क्या होते हैं? ऊष्म व्यंजन। ऊष्म क्या है? ऊष्म घर्षण से उत्पन्न होता है जो, उसे हम क्या कहते हैं भाई? ऊष्म व्यंजन कहते हैं। यहाँ देखिए क्या है, कंठ से क वर्ग होता है, है ना, वर्ण, और यहाँ कंठ तालु से क्या होता है? तालु, मूर्धा, दंत, ओष्ठ, कंठोष्ठ, ओ अ होता है, तो यहाँ पे हो जाता है आंसर। निम्नलिखित में कौन सा शब्द तद्भव है? मेक्षा, पशु, बिंदु, भीरा, है ना। कौन सा शब्द तद्भव है? तो भीरा शब्द, भीरा होता है जो शब्द है ना। भ्रमर माने होता है भौरा, भिक्षा माने होता है भीख, है ना, और परशु माने होता है फरसा, और बिंदु माने होता है बूंद। तो यहाँ शब्द है भीरा, भीरा शब्द यहाँ पे आपका क्या है, जो है वो तद्भव शब्द है, आंसर डी। पूजा में कौन सा प्रत्यय है? पूजा, पूजा में कौन सा प्रत्यय है? शब्दांश के अंत में जो जुड़ रहा है तो आ प्रत्यय लगा हुआ है, आ प्रत्यय से पूजा बना हुआ है, पूज होता तो आ प्रत्यय जोड़ दिए तो आ बन गया, पूजा बनता है। सामाजिक समाज जमा एक, नाटक जमा कार बराबर क्या होता है? नाटककार, है ना। अगला प्रश्न देखिए, पाली भाषा का संबंध निम्न किस साहित्य से मुख्य रूप से है? अब देखिए पाली भाषा का जो संबंध है संस्कृत, पाली, प्राकृत, अपभ्रंश, अपभ्रंश के सौर सैनी से हिंदी भाषा का जन्म लगभग एक हजार के आसपास अमीर खुसरो की पहेलियों में हमें दिखाई देती है। और जो पाली भाषा का संबंध है वो बौद्ध साहित्य से है, क्योंकि पाली भाषा बुद्ध के जो उपदेश हैं वो हमें पाली भाषा में प्राप्त होते हैं। अशोक के शिलालेख भी पाली भाषा में ही प्राप्त होते हैं। तो यहाँ पे आंसर आपका सी बिल्कुल सही है। बौद्ध साहित्य का संबंध किससे है? पाली भाषा से है। पाली भाषा से महात्मा बुद्ध ने अपने धर्म के प्रचार प्रसार हेतु पाली भाषा का प्रयोग किया। पाली हिंदू यूरोपीय हिंद यूरोपीय भाषा परिवार की एक बोली है। अधिकतर बौद्ध ग्रंथ जिसे त्रिपिटक, ये बहुत बार पूछा हुआ, त्रिपिटक इसी भाषा में, त्रिपिटक का जो भाषा है वो क्या है? पाली भाषा है, जो इसी भाषा में दिया गया है। आंसर आपका सी बिल्कुल सही। अगला प्रश्न, गरुड़ का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? गरुड़, है ना, तो गरुड़ का पर्यायवाची क्या है भाई? ग खगेश। खगेश माने क्या होता है भाई? गरुड़ होता है। गरुड़ का पर्यायवाची शब्द है खगेश। याद कर लो, पत्रागिरी, पत्रागिरी है ना, उदयगिरी, उर उर उर्गारी, हरियान, हरियान, वातनीय, वातनीय, खगपति भी कहते हैं। गरुड़ को क्या कहते हैं? खगपति। सुपर्ण भी कहते हैं, सुपर्ण, विषमुख भी कहते हैं, विषमुख, है ना। और पक्षीराज, जातवेद, जातवेद का पर्यायवाची जो होता है वो क्या है? अग्नि होता है, अनल होता है, कृषाणु होता है, पावक होता है, आग होता है, हुताशन होता है, वैश्वानर होता है, धूमकेतु।
है ना। जिसे आग का जो पर्यायवाची शब्द है अग्नि, अनल, कृषाणु, पावक, आग, हुताशन, वैश्वानर, धूमकेतु होता है। तो याद कर लीजिए भाई आपका आंसर। जहां कर्ता एक काम समाप्त कर उसी क्षण दूसरी क्रिया में प्रवृत्त हो जाए उसे पहली क्रिया को क्या कहते हैं? सहायक क्रिया कहते हैं, संयुक्त क्रिया कहते हैं, इसमें कोई नहीं कहते हैं, या पूर्वकालिक क्रिया कहते हैं। देखो जब वाक्य की निर्मिति होती है तो वाक्य निर्माण की प्रक्रिया में आप लोग जानते हैं कि जहां कर्ता एक काम को समाप्त करके उसी सर दूसरा काम, तो उसे क्या कहते हैं? पूर्वकालिक क्रिया कहते हैं। मैं खाना खाकर सो गया तो पूर्वकालिक क्रिया खाना खा करके है। मैं खाना खाकर सो गया तो पूर्वकालिक क्रिया क्या है भाई? खाना खा करके सो गया। मैं पढ़ करके दौड़ने चला गया तो पढ़ करके जो क्या है पूर्वकालिक क्रिया के रूप में आता है। आंसर आपका डी बिल्कुल सही है। वह पढ़कर सो गया, सीमा खेलकर थक गई है। चाहे कोई भी वाक्य ले लीजिए। वातावरण में कौन सा समास है? वातावरण में कौन सा समास है? यस, फटाफट करके बताइएगा। समास का मतलब होता है संक्षेप। यहाँ षष्ठी तत्पुरुष समास है, वात जमा आवरण से मिलकर के बना है, है ना। वातावरण षष्ठी तत्पुरुष है। तत्पुरुष जिस समास का दूसरा पद प्रधान होता है, वर्ण, है ना, वात जमा वर्ण, है ना। वातावरण में षष्ठी तत्पुरुष समास है। तत्पुरुष समास में दूसरा पद प्रधान होता है। यहाँ कारक शेष है, वह है ना, जुड़ा हुआ है। इस दोनों पदों के बीच में कारक चिन्हों का लोप हो जाता है। देशभक्ति, देश के लिए भक्ति, राजमहल, राजा के लिए महल, उसी तरह वातावरण, वात से आवरण। जिसकी दो माताएं हों, इसमें से उपयुक्त शब्द क्या है? द्वयमातुर, ई मातुर, द्विमाता, सौतेला। जिसकी दो माताएं हों उसके लिए एक शब्द क्या है भाई? द्वयमातुर। जिसकी दो माताएं हों उसे क्या कहते हैं? द्वयमातुर। जैसे कृष्ण की दो माताएं थी तो द्वयमातुर कहते हैं ना, पक्की बात है। जिसकी दो माताएं हैं द्वयमातृका, पक्की बात है। जिसके पास कुछ ना हो अकिंचन, जो चक्र को धारण करता हो चक्रधर, गोद में सोने वाली स्त्री अंकशयनी, अंकसायनी, अंकसायनी वह स्त्री जो गोद में सो जाती है ना, गोद में सोने वाली स्त्री को क्या कहते हैं? अंकसायनी कहते हैं। पक्की बात है भाई, याद कर लिया आप लोग। चलिए अगला, रोगी चल नहीं सकता, रोगी चल नहीं सकता का भाववाच्य में रूपांतरण क्या होगा? तो कर्ता, देखो वाच्य का मतलब होता है कहने का ढंग। जब हम किसी बात को कह रहे हैं तो या तो कर्ता की, या तो क्रिया की, या तो कर्म की प्रधानता होती है। तो रोगी से चला नहीं जाता है, भाववाच्य प्रधान वाक्य होता है, है ना। जैसे रोगी से रोगी चल नहीं सकता और रोगी से चला नहीं जाता, मुझसे खाया नहीं जाता, मुझसे, मैं कह रहा हूं ना, मुझसे पहना नहीं जाता, मुझसे लिखा नहीं जाता। ये सारे क्या है? भाववाचक वाक्य हैं। वाच्य तीन प्रकार के होते हैं, कर्ता की प्रधानता को कर्तवाच्य, कर्म की प्रधानता को कर्मवाच्य और भाव की प्रधानता को भाववाच्य कहते हैं। वाक्य राह है ना, रोगी चल नहीं सकता का भाववाच्य का रूपांतरण आपको पता चल गया। साहित्य अकादमी की स्थापना कब हुई? भाई हिंदी शिक्षा के क्षेत्र में हिंदी को बढ़ावा देने के उद्देश्य से भारतीय भाषाओं के संवर्धन और प्रचार प्रसार पुरस्कार देने के लिए साहित्य अकादमी की स्थापना 12 मार्च उन्नीस सौ चौवन को हुई। 12 मार्च उन्नीस सौ चौवन आंसर ये सही। साहित्य अकादमी की स्थापना 12 मार्च उन्नीस सौ चौवन को की गई थी। प्रथम साहित्य अकादमी पुरस्कार 1955 में लाल है ना चतुर्वेदी को उनकी रचना लाल चतुर्वेदी हिम तरंगिणी, माखन लाल चतुर्वेदी, यहाँ माखन माखन शब्द होना चाहिए, माखन लाल है ना, माखन लाल चतुर्वेदी को उनकी रचना हिम तरंगिणी के लिए दिया गया था। वर्ष 2010 के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार हिंदी भाषा उदय प्रकाश की कहानी है ना मोहनदास के लिए दिया गया था। तो याद कर लीजिए, साहित्य अकादमी की स्थापना 12 मार्च उन्नीस सौ चौवन को हुआ और यह दिल्ली में स्थापित है। इसका मुख्यालय जो है दिल्ली में स्थापित है और यह इस समय 22 भारतीय भाषाओं में से क्या करता है, पुरस्कार देता है। जो पहला पुरस्कार साहित्य अकादमी की हिंदी भाषा को गया वो माखनलाल चतुर्वेदी को 1955 में उनकी रचना हिम तरंगिणी, हिम करिटनी है ना, ये इनकी जो फेमस रचना है उन रचना हिम तरंगिणी के लिए गया। अगला प्रश्न है, इनमें से चिरंतन का विलोम क्या हो? चिरंतन लगातार चलने वाला नश्वर जो नष्ट हो जाता है, तो चिरंतन और नश्वर है ना। चिरंतन का क्या होता है? नश्वर होता है। क्षणिक का शाश्वत होता है, अल्पजीवी का दीर्घजीवी होता है, अल्पजीवी और दीर्घजीवी होता है। आंसर सी आपका सही है। निम्न में कौन सा शब्द अज के अर्थ को स्पष्ट कर रहा है? अज के अर्थ को स्पष्ट करने वाला शब्द, फटाफट करके प्रश्न का उत्तर बताइए। देखो बिना प्रश्नों के जीवन कैसे संभव हो पाएगा? प्रश्न और प्रश्नों के उत्तर, क्योंकि परीक्षा जो कोई नहीं सिखाता वो परीक्षा आपको सिखा देती है। तो भैया निम्न में कौन सा शब्द अर्ज का अर्थ स्पष्ट कर रहा है? वो है अज माने होता है ब्रह्मा, है ना। अज माने क्या होता है? ब्रह्मा होता है। भाई आंसर आपका बी बिल्कुल सही। अज, अजन्मा, शिव, ब्रह्मा, चंद्रमा, ईश्वर, कामदेव, माया की पर्यायवाची जीवात्मा है। पक्की बात है भाई, अज माने होता है ब्रह्मा। दांत गिनना मुहावरे का क्या अर्थ है? यस, फटाफट करके बता दीजिएगा, दांत गिनना मुहावरे का क्या अर्थ है? गहरी दोस्ती, उम्र पता लगना है, तो दांत गिनना माने उम्र पता लगाना। आंसर बी आप लोगों का बिल्कुल सही। दांत गिनना मतलब क्या होता है? उम्र पता लगाना। दिन गंवाना मतलब समय नष्ट करना। पासा पलटना माने स्थिति उलट जाना, और तिनके का सहारा माने थोड़ी सी मदद।
तिनके का सहारा मतलब क्या होता है भाई? थोड़ी सी मदद होती है। आंसर आपका बी बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए क्या है भाई, आपका अनुच्छेद से संबंधित प्रश्न है। अनुच्छेद क्या कह रहा है भाई? श्रम का महत्व सर्वविदित है। श्रम का जो महत्व है वो सर्वविदित है। इसके माध्यम से मानव विशाल बाढ़ को नियंत्रित कर सकता है, गरजते तथा उफनते सागर की लहरों को चीर कर जलपोत चलाकर आगे बढ़ सकता है। विशाल पर्वत के माध्यम मध्य राह खोजता है, दुरूह समस्याओं को पालक झपकते ही हल कर लेता है। तो श्रम का महत्व सर्वविदित है कि दुरूह समस्याओं को पलक झपकते ही हल कर लेता है। उद्योगी मानव में ही लक्ष्मी वर्ण करती है। श्रम जीवन में उत्थान की कुंडी है। श्रम क्या है भाई? जीवन में उत्थान की कुंडी है। श्रम लक्ष्य की ओर बढ़ते तथा उसे प्राप्त करने में सहायक है। श्रमजीवी मानव राष्ट्र का आभूषण है। श्रमजीवी मानव राष्ट्र का आभूषण है, आदर्श जीवन का प्रतीक है। किसी कवि के शब्दों में गति का नाम अमर जीवन है। गति का नाम क्या है भाई? अमर जीवन है। किसी कवि ने कहा है निष्क्रिय ही घोर मरण है। निष्क्रिय क्या है भाई? घोर मरण है। जीवन के क्षेत्र में श्रम अनिवार्य है। श्रम के लिए बिना किसी व्यक्ति को रोटी खाने का अधिकार नहीं। जो श्रम नहीं करते उनको रोटी खाने का अधिकार नहीं है। ईश्वर ने हमें वो हाथ पैर दिए हैं, वो परिश्रम करने के लिए ही है। ईश्वर ने जो हमें हाथ पैर दिए हैं वो परिश्रम करने के लिए ही है, है ना। तो राष्ट्रीय और आत्मक्रांति के लिए श्रम तथा सतत उद्यमशीलता परम आवश्यक है। अतः जो आदमी एक क्षण भी व्यर्थ गंवाता है वह ईश्वर से अपमान करता है, अपने राष्ट्र का अहित करता है। आज देश में जो भयानक गरीबी और बेकारी है उसे देखकर अत्यंत दुख होता है। शारीरिक श्रम करने में जो गौरव है उसे हम नहीं जानते। भारत का व्यवसाय से हटकर कार्य में अपना अपमान समझता है। यदि श्रम करे तो धनी गरीब ऊंच नीच का भेद समाप्त हो जाए। मनुष्य आज जो जनसंख्या वृद्धि हो रही है उसकी मूल में श्रम न करना है। महात्मा गांधी ने कहा था कि यदि सब लोग अपने परिश्रम की कमाई खाएं, यदि सब लोग अपने परिश्रम की कमाई खाएं तो दुनिया में अन्न की कमी ना रहे और सबको अवकाश का समय भी मिले। और सबको क्या मिले? अवकाश का समय ही मिले। तो श्रम का जो महत्व है पूरा अनुच्छेद बड़ा ही। तो एक विद्यार्थी को खाना तब तक नहीं खाना चाहिए जब तक वो श्रम पूर्वक पढ़ न ले। राष्ट्र का आभूषण किसे कहा गया है? श्रमजीवी मानव को। तो राष्ट्र का आभूषण कौन है भाई? आंसर ए, श्रमजीवी मानव जो है राष्ट्र का आभूषण होता है। यही मानव के उत्थान की कुंजी है। महात्मा गांधी ने लोगों को किसकी कमाई खाने को कहा था? खेती, दुकान, ईमानदारी, परिश्रम। महात्मा गांधी ने कहा था सभी लोग अपने परिश्रम की कमाई खाएं। आंसर डी आप लोगों का बिल्कुल सही है। अगला देखिए प्रश्न क्या है भाई, अगला प्रश्न कह रहा है आवारा मसीहा इनमें से किसके जीवन पर केंद्रित है? आवारा मसीहा एक उपन्यास है, राहुल सांकृत्यायन, प्रेमचंद, शरत चंद्र के जीवन पर आधारित है और बहुत ही अज्ञेय ने, है ना, आवारा मसीहा के जो जरूर आप पढ़िए, है ना, शरत चंद्र के जीवन को आधार बनाकर के बहुत ही सुंदर रूप में प्रस्तुत किया गया, जिसमें संघर्ष है, प्रेम है, ईर्ष्या है, द्वेष है, सकारात्मकता है। खुद से एक युवा कैसे संघर्ष कर रहा है, शरत चंद्र का जीवन आवारा मसीहा शरत चंद्र के जीवन पर आधारित है। आवारा मसीहा के लेखक देखिए अज्ञेय विष्णु प्रभाकर जी। विष्णु प्रभाकर, क्या कह रहा हूं मैं भाई, आवारा मसीहा के लेखक कौन है? विष्णु प्रभाकर हैं। इसी तरह अज्ञेय का जो एक उपन्यास है वो भी बहुत उसी तरह आत्मपदेन और उसमें जो है, हम्म, तो विष्णु प्रभाकर द्वारा प्रसिद्ध बांग्ला लेखक शरत चंद्र चट्टोपाध्याय की जीवनी है। विष्णु प्रभाकर की अन्य रचना इतनी रात स्वप्नमयी, अर्धनारीश्वर धरती पर अब भी घूम रहे हैं, क्षमा दान, दो मित्र, पाप का घड़ा, होरी, है ना, सभी उपन्यास, संघर्ष के बाद मेरा वतन, खिलौने आदि। अंत कहानी संग्रह है, पक्षीहीन आत्मकथा के रूप में है। तो भाई विष्णु प्रभाकर आवारा मसीहा के लेखक हैं और इन्होंने शरत चंद्र के जीवन को केंद्र में रख करके आवारा मसीहा लिखा। निम्नलिखित में से किस भाषा को बानवे संविधान अधिनियम 2003 के तहत संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल नहीं किया गया? संचली, मैथिली, डोगरी, संथाली है, संथा था संथाली, मैथिली, डोगरी, तमिल। तो भाई देखो यहाँ पे आंसर आपका होता है तमिल, है ना। बानवे संविधान संशोधन अधिनियम के साथ तमिल को नहीं जोड़ा गया। आंसर आपका डी बिल्कुल सही है। बानवे संविधान संशोधन अधिनियम 2003 के साथ आठवीं अनुसूची में संथाली, मैथिली, डोगरी और बोडो भाषा को शामिल किया गया। तो याद कर लो, देखो बी, बी मतलब होता है बोडो है, B D M S, Bodo, Dogri, Maithili, Santhali, Bodo, Dogri, Maithili, Santhali, है ना। बानवे बानवे संविधान संशोधन अधिनियम 2003 के तहत इनको जोड़ा गया। बानवे में देखो, बानवे में जो जोड़ा गया था वो कोंकणी, मणिपुरी और नेपाली भाषा तथा इक्कीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 67 में सिंधी भाषा को सम्मिलित किया गया था। और इस समय कुल मिलाकर के संविधान की अनुसूची में कुल मिला के 22 भाषाएं उपस्थित हैं, जिसमें तमिल नहीं है अभी भी, है ना। चलो, निम्नलिखित शब्दों में कौन सा शब्द भिन्न है? लावारिस है, सजग है, संयोग है, विदेश है। तो भाई लावारिस शब्द, सजग, संयोग और विदेश, ये तीनों एक जैसे शब्द है, लेकिन यहाँ लावारिस अलग है शब्द, क्योंकि लावारिस शब्द भिन्न है, अरबी भाषा का शब्द है और सेठ हिंदी भाषा का शब्द है। लावारिस किसका भाषा का शब्द है भाई?
अरबी फारसी भाषा का शब्द है, लावारिस शब्द भिन्न अरबी भाषा का शब्द है। आंसर आपका ए बिल्कुल सही। अगला प्रश्न देखिए, सर्वनाम के कितने भेद होते हैं? सर्वनाम के कितने भेद होते हैं भाई? छह भेद होते हैं सर्वनाम के। सर्वनाम जो संज्ञा के समतुल्य जिसका व्याकरण में प्रयोग किया जाता है उसे सर्वनाम कहते हैं। आंसर छह। देखिए क्या है, पुरुषवाचक सर्वनाम, निश्चयवाचक सर्वनाम, अनिश्चयवाचक सर्वनाम, है ना, संबंधवाचक सर्वनाम, प्रश्नवाचक और निजवाचक सर्वनाम। तो याद कर लीजिए, जो शब्द संज्ञा के स्थान पर प्रयोग किए जाते हैं उन्हें सर्वनाम कहते हैं, जैसे मैं, तुम, हम, वह, आप, उसका आदि। इसके छह भेद होते हैं, पुरुष, निश्चय, अनिश्चय, संबंध, प्रश्न और निजवाचक। याद कर लो, सर्वनाम के छह भेद होते हैं। मैं पढ़ेगा किस काल का उदाहरण है? मैं पढ़ेगा, मैं पढ़ेगा किस काल का उदाहरण है भाई? मैं पढ़ेगा सामान्य भविष्य काल का। मैं पढ़ेगा, कभी पढ़ेगा, मैं कभी पढ़ूंगा, तो भाई आंसर है बी, है ना। मैं पलूंगा, मैं पढ़ेगा, पढ़ूंगा नहीं, उदाहरण है सामान्य वर्तमान काल। चलिए इसको हटा दीजिए। अगला आइए, भक्ति आंदोलन को इनमें से किस विद्वान ने इस्लामिक आक्रमण की प्रतिक्रिया कहा? देखिए हिंदी साहित्य के इतिहास में जो आदिकाल है, आदिकाल के बाद जो दूसरा कालखंड है उससे मध्यकाल कहते हैं, और मध्यकाल के दो भागों में विभाजित कर दिया गया। पहला है भक्ति, दूसरा है रीति। भक्ति और रीति। तो यहाँ जो भक्ति काल है, भक्ति आंदोलन जो प्रारंभ हुआ है ना, उसे क्या कहते हैं? आचार्य शुक्ल, हजारी प्रसाद द्विवेदी, महावीर प्रसाद द्विवेदी, विश्वनाथ प्रसाद मिश्र, कोई न कोई आलोचक इसके बारे में कुछ न कुछ बात कहता है। तो इसमें देखो आचार्य शुक्ल ने इस इस्लामिक आक्रमण की प्रक्रिया कहा है। अब देखो ये बहुत बहुत जो है क्या है, बहुत विचारणीय प्रश्न है कि भारत में जो भक्ति आंदोलन का उदय होता है, है ना, वह जो उदय हो रहा है वह किसके, भारत में इस्लाम के आक्रमण के कारण, क्योंकि वो प्रेमवादी थे, सूफीवादी थे, और यहाँ पे जो ईरानी परंपरा है मातृसत्तात्मक परिवार की बात करता है, लेकिन जो भक्ति आंदोलन का उदय होता है वो देखो इस्लामिक आक्रमण की प्रक्रिया आचार्य शुक्ल कहते हैं भाई, ठीक है। आचार्य शुक्ल ने भक्ति आंदोलन के प्रारंभ को इस्लामिक आक्रमण की प्रक्रिया कहा। याद कर लो, अक्सर परीक्षा में पूछता है। काशिका किस क्षेत्र की बोली को कहा जाता है? काशिका किस क्षेत्र की बोली को कहा जाता है? फटाफट करके बताइएगा भाई। बनारस क्षेत्र में, जो बनारस में है ना बोली जाती है उसे काशिका कहा जाता है। उपबोली क्या है भाई? काशिका कहते हैं। काशिका बनारस क्षेत्र की बोली कहा जाता है। यह एक भारतीय आर्य भाषा परिवार है, हिंदी, उर्दू और भोजपुरी।
शब्दावली पर काशिका निर्भर करती है। ठीक है, हिंदी, उर्दू और भोजपुरी मिला करके काशिका बोली का निर्माण होता है। पक्की बात है भाई, समझ गए। तो चलिए अगला प्रश्न देखिए क्या है, यति का अर्थ क्या होता है। देखो जब छंदों की बात होती है तो छंद शास्त्र में पहली बार अग्नि पुराण में इसकी चर्चा है। तो छंद में यति का मतलब होता है विराम, और मंगल भवन अमंगल हारी। अब रुक जाइए, द्रबहु सुदशरथ अजिर बिहारी। तो यति क्या होता है, प्रत्येक दोहों के सोरठों के छंदों के निर्माण में जहां की पंक्ति बदलती है ना उसे यति लगाना पड़ता है। यति माने होता है ठहराव या विराम या रुकना। यति का अर्थ है विराम, ठहराव या रुकावट, रुकना होता है उसे, जो बात आप कह रहे हैं। अगला प्रश्न देखिए, दो शब्दों के बीच प्रयोग किए जाने वाले चिन्ह को क्या कहते हैं? तो भाई योजक चिन्ह कहते हैं। रा माता पिता के बीच में क्या लगा देते हैं? योजक चिन्ह। सुबह शाम दिन रात अच्छा बुरा, तो योजक चिन्ह लगा देते हैं। ये योजक चिन्ह ऐसे लिखा जाता है। पक्की बात है भाई। चलो योजक चिन्ह के बीच में ये चिन्ह होता है, विवरण चिन्ह कहते हैं। ठीक, इनमें से किस पत्रिका का संपादन भारतेंदु हरिश्चंद्र ने किया था? तो भारतेंदु नव जागरण के अग्रदूत है, नव जागरण के पितामह। और भारतेंदु ने पूरे के पूरे जो हिंदी नई चाल में ढली, आज जिस स्वरूप को, जिस गद्यात्मक पद्यात्मक स्वरूप को आप देख रहे हैं वह भारतेंदु की ही then है। और बाला बोधनी, हरिश्चंद्र मैगजीन, हरिश्चंद्र पत्रिका, इनकी तीन पत्रिकाएं थी। बाला बोधनी महिलाओं से संबंधित पत्रिका थी, है ना। बाला बोधनी पत्रिका का संपादन भारतेंदु हरिश्चंद्र ने किया। इन्होंने हरिश्चंद्र चंद्रिका और कवि वचन सुधा पत्रिका का भी संपादन किया। इनकी प्रमुख रचना है वैदिक हिंसा हिंसा न भवति, सत्य हरिश्चंद्र, श्री चंद्रावली, भारत दुर्दशा, अंधेर नगरी, भारत जननी, मुद्रा राक्षस, प्रेम प्रलाप, प्रेम तरंग, प्रेम सरोवर, प्रेम पूर्ण प्रकाश, चंद्र प्रभा इत्यादि। भारत मित्र के पंडित हर हस्ती थे। काशी पत्रिका बलदेव प्रसाद और भारत बंधु के संपादक तोताराम जी थे, तोताराम जी। ठीक है, तो भाई भारतेंदु जो पत्रिका निकालते थे वो तीन पत्रिका था, हरिश्चंद्र मैगजीन, हरिश्चंद्र चंद्रिका, कवि वचन सुधा और बाला बोधनी जो महिलाओं से संबंधित पत्रिका है। आदम्ब कादम्बनी पत्रिका कहाँ से प्रकाशित होती थी? देखिए भाई, आनंद कादम्बनी मिर्जापुर से प्रकाशित होती थी। मिर्जापुर, आनंद कादम्बनी पत्रिका मिर्जापुर से प्रकाशित होती थी। भारतेंदु युग की पत्रिका थी बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन, है ना, मिर्जापुर से इस पत्रिका को निकालते थे। भारतेंदु युग के बड़े लेखकों में बद्री नारायण चौधरी भारतेंदु मंडल के कवियों में सम्मिलित किया गया इनको, और ये उनका नाम है बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन। ये कहाँ के थे भैया? मिर्जापुर से अपनी पत्रिका निकालते थे, आदन आनंद कादम्बनी। आंसर आपका बिल्कुल सही है। सबसे पहले गिना जाने वाले के लिए इनमें कौन सा उपयुक्त होगा? सबसे पहले गिना जाने वाला, सबसे पहला गिना जाने वाला कौन होता है भाई? इनमें से उपयुक्त शब्द क्या है? अग्रहरी, अग्रगण्यक, अग्रगामी, अग्रगण्य। तो अग्रगण्य होता है जो सबसे पहले होता है, जो सबसे पहले गिना जाता है उसे क्या कहते हैं? अग्रगण्य कहते हैं। जो पहले जन्मा हो उसे अग्रज कहते हैं। सबसे आगे रहने वाले को अग्रणी कहते हैं। ऊपर कहा हुआ उपर्युक्त होता है। एक वाक्यांश के लिए एक शब्द है भैया, याद कर लो। सबसे पहले गिने जाने वाला अग्रगण्य होता है, जो सबसे पहले जन्मा हो अग्रज होता है, जो सबसे आगे रहने वाला जो होता है वो अग्रणी होता है, और जो ऊपर कहा गया है उसे उपयुक्त कहते हैं। आंसर आपका डी बिल्कुल सही। चलिए अगले प्रश्न की, इनमें कौन सा शब्द नाग का समानार्थी? रथ, हाथी, मोक्ष, पारा। तो रथ, हाथी, मोक्ष, पारा, हाथी को नाग का पर्यायवाची कहा गया है भाई। नाग का समानार्थी हाथी होता है। इसके अन्य समानार्थी विषधर, भुजंग, ऐ, काकोदर है, फणीस आदि हम क्या कहते हैं? नाग को कहते हैं। चलिए अगला, इनमें से कौन सा शब्द हमेशा एक वचन में रहता है? हमेशा एक वचन में रहने वाला शब्द आकाश है, जनता है, भीड़ है, प्राण है। तो भाई प्राण हमेशा क्या होता है? एक वचन में रहता। प्राण निकल गए, निकल तो बहुतों के रहे हैं लेकिन एक ही आज एक वचन हमेशा होता है प्राण जो है, है ना। तो ठीक है भाई, प्राण एक वचन में रहता, एक वचन में नहीं रहता है वो है प्राण, हमेशा बहुवचन में इसका प्रयोग होता है। देखो मैंने गलत व्याख्या कर दी, प्राण हमेशा बहुवचन में रहता है, एक वचन में नहीं रहता है। पक्की बात है भाई। चलो, चूंकि के साथ आने वाला दूसरा उपवाक्य इनमें से किससे शुरू होता है? चूंकि और इसके साथ क्या लगाते हैं, है ना। तो भाई इसीलिए, चूंकि तुमने कहा था इसीलिए मैंने यह कर दिया, चूंकि तुमने कहा था इसीलिए मैंने यह कर दिया। तो चूंकि के साथ कौन सा आता है भाई वाक्य में? दूसरा इसीलिए आता है, है ना। अधिकांश ऐसे शब्द को जोड़ते हैं चूंकि के साथ आने वाला दूसरा उपवाक्य है इसीलिए से शुरू होता है। ऐसे शब्द दो या दो ऐसे शब्द वाक्य या वाक्यांशों को जोड़ने का काम करते हैं, संबंध बोधक शब्द कहते हैं। आंसर आपका बी बिल्कुल सही है। आज का जो आखिरी प्रश्न है वो आपके सामने उपस्थित है। आज की कक्षा यहीं पर मैं विराम लेने वाला हूं। तो देखिए, मूर्ति देवी पुरस्कार किस संस्था द्वारा प्रदान किया जाता है? हिंदी साहित्य में लंबे पुरस्कार साहित्य अकेडमी है ना, साहित्य अकेडमी पुरस्कार है, उसके बाद व्यास सम्मान है, है ना। इसी तरह मूर्ति देवी पुरस्कार भी है। साहित्य अकेडमी, उत्तर प्रदेश साहित्य संस्था, दिल्ली हिंदी अकादमी, भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार। तो मूर्ति देवी जो पुरस्कार होता है वो भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार होता है। भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार साहित्य के क्षेत्र में दिया जाने वाला सर्वोच्च सम्मान है। ठीक है भाई, तो ये ज्ञानपीठ पुरस्कार, मूर्ति देवी पुरस्कार भारतीय ज्ञानपीठ संस्था द्वारा प्रदान किया जाता है। इस संस्था के ज्ञानपीठ पुरस्कार भी प्रदान किया जाता है। इस संस्था की अपना 1961 में हुई। प्रथम पुरस्कार 1961 में के सी नागराज राव को दिया गया। वर्ष 2021 में विश्वनाथ तिवारी को 33वां मूर्ति देवी पुरस्कार प्रदान किया गया। यह पुरस्कार उनकी कृति अस्ति और भवति के लिए दिया गया था, अस्ति और भवति के लिए दिया गया था। तो विश्वनाथ प्रसाद तिवारी के बारे में हम लोगों ने बात किया था कि ये गोरखपुर हैं, दस्तक पत्रिका निकालते हैं। तो आज की कक्षा यहीं पर लेता हूं विराम। बहुत बहुत धन्यवाद। जम के पढ़िए, याद करिए। रोजाना हिंदी की कक्षा दो बजे से तीन बजे तक आपके बीच में होती है। hindivyakaran और साहित्य को जानने के लिए आप हमारे साथ जुड़े रह सकते हैं।